दोस्तों easy and quick breakfast tawa idli एक street food है। ये हैदराबाद का street food है। Spot idli या तवा idli या instant idli ये सूजी से बनाया जाता है। दोस्तों, इसे बिना स्टीम किए तवे पर डायरेक्ट idli बना सकते हैं, इसलिए इसे तवा idli या Spot idli के नाम से जाना जाता है। नमस्कार दोस्तों, tanu veg kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, रेसिपी देखने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों, जब भी idli खाने का मन हो तो बना लीजिए झटपट idli, तवा idli या Spot idli. Spot idli बनाने के लिए एक हैवी बॉटम पैन गरम करेंगे, जिसमें एक चम्मच बटर डाल देंगे। बटर जब अच्छे से मेल्ट हो जाएगा तब उसमें एक चम्मच राई दाना डाल देंगे। राई भी जब अच्छे से चटकने लगेगी, अच्छी खुशबू आने लगेगी, तब इसमें दो कटी हुई हरी मिर्ची डाल देना है। हरी मिर्ची को सौटे करेंगे एक मिनट धीमी आंच पर। एक बारीक कटा हुआ प्याज डाल देना है। प्याज को लो फ्लेम पर ट्रांसल्यूसेंट होने तक फ्राई कर लेना है। जब अच्छी खुशबू आने लगेगी तब इसमें एक बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च मिला देना है। एक फाइनली चॉप किया हुआ टमाटर भी ऐड कर देंगे। स्पैचुला से अच्छे से मिक्स करके सौटे करेंगे। दो मिनट धीमी आंच पर सौटे करना है, जिससे इसका मॉइस्चर कम हो जाएगा और टमाटर शिमला मिर्च भी कुछ सॉफ्ट हो जाएगा। अब इसमें आधा चम्मच बारीक कटा हुआ लहसुन और अदरक मिला देना है। इसको भी अच्छे से मिक्स करके सौटे करेंगे एक मिनट। अब इसमें स्वाद के अनुसार आधा चम्मच नमक डाल देना है। आधा चम्मच रेड चिली फ्लेक्स डाल देंगे। एक चौथाई चम्मच हींग डाल देंगे। एक चौथाई चम्मच काली मिर्च का पाउडर डाल देंगे। दोस्तों, रेसिपी अच्छी लग रही है तो प्लीज़ लाइक करिएगा, रेसिपी को पूरा देखिएगा। कुछ कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। सभी को अच्छे से मिक्स करके धीमी आंच पर सौटे करेंगे। दो मिनट और भून लेंगे। अब idli बनाने के लिए हमने लिया है एक कप सूजी, दो चम्मच दही। एक बड़े बर्तन में सूजी को डाल देना है और इसमें दो चम्मच दही डालकर अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसमें आधा चम्मच नमक डाल देंगे। एक कप पानी लेकर धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा पानी मिक्स करते जाएंगे और एक चम्मच से एक थिक पेस्ट बनाकर तैयार कर लेंगे। अगर दो कप सूजी है तो एक कप पानी लग जाएगा। दो मिनट अच्छे से फेंटेंगे जिससे सूजी फूल जाएगी। idli को सॉफ्ट बनाने के लिए एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा डाल दिया है। अच्छे से मिक्स करेंगे। पाँच मिनट के लिए बैटर को रेस्ट करने रखेंगे, जिससे बेकिंग सोडा का इफेक्ट आ जाएगा और काफ़ी स्पंजी हो जाएगा मिक्सचर। देखिए, idli बनाने के लिए इस तरह की कंसिस्टेंसी चाहिए। ये बैटर बनकर तैयार हो गया है। अब इसे Spot idli बनाएंगे। धीमी आंच पर शिमला मिर्च, प्याज, टमाटर भी अच्छे से पक गए हैं। अब एक से डेढ़ चम्मच बैटर लेकर पैन में डालेंगे और एक ढक्कन से ढककर धीमी आंच पर चार से पाँच मिनट स्टीम लगने देंगे। पाँच मिनट बाद चेक करेंगे। idli कुछ सॉफ्ट हो गई है, कलर भी चेंज हो गया है। आधा चम्मच बटर डाल देंगे। आंच को धीमा रखेंगे। एक फॉक से सेंटर में इस तरह से चेक करेंगे idli पक गई है क्या। अगर बैटर फोक पर नहीं आ रहा है तो idli तैयार है। दो मिनट और ढककर पकने देंगे। अब ये स्पॉट idli बनकर तैयार है। दोस्तों, अगर मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करिएगा जिससे लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले पहुंच सके। इडलियाँ बनकर तैयार हैं। आप प्लेटिंग करेंगे। idli के ऊपर कटा हुआ हरा धनिया, कुछ चाट मसाला स्प्रिंकल करके सर्व करेंगे। नारियल की चटनी से या सॉस के साथ खाया जा सकता है। गर्मा गर्म idli का मज़ा लीजिए। है ना कितनी स्वादिष्ट और झटपट बनने वाली स्पॉट idli. बच्चों के टिफ़िन बॉक्स में रखिए या ब्रेकफास्ट में खाइए। एक हेल्दी रेसिपी है। तो दोस्तों, आप भी बना लीजिए इस झटपट instant rava idli, spot idli को। अब इसे लंच में, ब्रेकफास्ट में या डिनर में कभी भी खा सकते हैं।
दोस्तों, ये इतनी टेस्टी रेसिपी है कि बच्चे बड़े सभी को पसंद आने वाली है, तो आप भी बना लीजिए और बताइए कैसी लगी मेरी रेसिपी। अच्छी लगी तो लाइक, शेयर, कमेंट्स करना ना भूलिए। एक और नई रेसिपी कुछ खास टिप्स और ट्रिक्स के साथ देखते रहिए tanu veg kitchen. Thanks for watching.